Mangal Maitri students, today we are going to start a new poem, The Shed by Frank Flynn. Students, this poem is about the shed. What is shed? Shed को आप छप्पर कह सकते हो। एक ऐसा कमरा या जगह जिसकी छत टेम्परेरी होती है। जैसे कि आप विलेजेस वगैरह में देखते होंगे, वॉल्स के ऊपर प्लास्टिक की शेड डाल देते हैं या फिर टीन की शेड या फिर घास फूस की छत बना देते हैं, उसी को बच्चों शेड कहते हैं। So this poem is about the shed which is a small room away from the main house. ये पोएम एक शेड के बारे में है जो कि मेन हाउस से दूर एक छोटा सा कमरा है। It is located at the bottom of the poet's garden. और ये जो छोटा सा रूम है जिसको शेड कहते हैं, ये पोएट के गार्डन की बॉटम में स्थित है। But the poet never goes in that shed. कभी कभी भी उस शेड में नहीं गए हैं। So he is curious to find out what is inside that shed. वो बड़े क्यूरियस हैं, बहुत जिज्ञासु हैं, उनकी ये जानने की इच्छा है कि आखिर उस शेड में है क्या। Actually it is in the worst condition. वो जो शेड है वो बहुत बुरी कंडीशन में है। And whenever the poet passes through it, जब कभी भी पोएट वहाँ से गुजरते हैं, he feel somebody staring at him. तो उन्हें ऐसा लगता है जैसे कि कोई उनकी तरफ घूर रहा है। And his brother threatens him by saying that a ghost stays in the shed. और उनके भाई ने उनको ये कहकर डराया हुआ है कि उस शेड में एक भूत रहता है। Who hides himself under the rotten floor boards, जिसने अपने आप को गले हुए सड़े हुए फ्लोर बोर्ड्स के नीचे छिपाया हुआ है। Who may jump and attack on the poet any time, जो कि किसी भी समय पोएट पर जंप कर सकता है और उस पर अटैक कर सकता है। But the truth is that there is no ghost inside the shed. लेकिन सच्चाई क्या है बच्चों, उस शेड में कोई भूत नहीं है। So he explores his feelings about that shed and what it possibly contains. So in this poem the poet just wants to explore his feelings about the shed and wants to know what it contains, what the shed contains. Will he be able to go to the shed without being scared? क्या पोएट बिना डरे उस शेड के अंदर जाने में सफल होते हैं? So students, from here this poem begins.
Stanza first. There is a shed at the bottom of our garden. Poet says that there is a shed which is located at the bottom of his garden. कवि क्या कहते हैं कि उनके गार्डन की बॉटम में एक शेड है with a spider's web hanging across the door, और उसके दरवाज़ों पर स्पाइडर्स वेब लटके हुए हैं, मकड़ी के जाले लटके हुए हैं। The hinges are rusty and creak in the wind. उसके जो हिंजेस हैं, दरवाज़ों के जो हिंजेस हैं, hinges means movable joints on which a door or grate swings. आपने देखा होगा बच्चों, जॉइंट्स होते हैं जिस पर हमारा जो दरवाज़ा है वो स्विंग करता है, जिसको हम हिंदी में कब्जे भी कह सकते हैं। उसके जो कब्जे हैं उन पर रस्ट मीन्स जंग लगा हुआ है। And creak in the wind, और वो विंड जब चलती है तो क्रीक की साउंड करते हैं। When I am in the bed I lie and I listen. Poet कहते हैं कि जब मैं बेड पर लेटा हुआ होता हूँ तो मैं उस साउंड को सुनता हूँ। And I will open that door one day, और मेरे मन में यही विचार आता है कि एक दिन मैं उस डोर को खोलूँगा। There is a dusty old window around at that side with three cracked panes of glass. वहीं पर एक डस्टी पुरानी मिट्टी से भरी हुई पुरानी विंडो भी है उसी साइड में, with three cracked panes of glass, जिसके जो ग्लास के पेन्स हैं वो तीन साइड से क्रैक हुए हुए हैं। I often think there is someone staring at him. मुझे ऐसा लगता है कि वो जो क्रैक्ड पेन्स हैं उनमें से कोई मुझे घूर रहा है। स्टारिंग मीन्स घूरना। Each time that I pass I peep through that window one day. जैसे जैसे टाइम बीतता है पोएट यही सोचते हैं कि मैं कभी ना कभी उस विंडो में से ज़रूर झांकूंगा। Peep means look through a narrow opening, छोटी सी जो जगह होती है उसमें से झांकना। तो कवि क्या सोचते हैं कि मैं एक ना एक दिन उस विंडो से अंदर ज़रूर देखूंगा कि आखिर उसमें क्या है। My brother says there is a ghost in the shed. उनके भाइयों ने ये कहकर डराते हैं कि उसके अंदर एक घोस्ट है, भूत है। Who hides under the rotten floor boards, जिसने अपने आप को सड़े हुए गले हुए फ्लोर बोर्ड्स के नीचे छिपाया हुआ है। And if I ever dare to set foot inside, और अगर मैंने कभी भी अंदर कदम रखने की कोशिश की, he'll jump out and chop off my head, तो वो कूद कर बाहर आ जाएगा और मेरा सिर चॉप कर देगा, मेरा सिर टुकड़े टुकड़े कर देगा। But I will take a peep one day, लेकिन मैंने सोच लिया है कि एक ना एक दिन मैं उसमें से ज़रूर देखूंगा।
I know that there is not really a ghost. मैं जानता हूँ कि वास्तव में वहाँ पर कोई भूत नहीं है। My brother tells lies to keep the shed for his den. और मेरा भाई झूठ बोल रहा है जिससे कि वो उस शेड को अपनी गुफा के लिए रख सके। There is not anyone staring or mocking making strange noises. वहाँ पर कोई भी नहीं है जो कि घूर रहा है या फिर अजीबोगरीब आवाज़ें निकाल रहा है। And the spider has been gone from his web since I don't know when. मुझे नहीं याद कब से वो मकड़ी भी बहुत पहले उस वेब को, उस जाले को छोड़कर जा चुकी है। So I will go into that shed one day soon. और मैंने सोच लिया है कि मैं उस शेड में एक ना एक दिन ज़रूर जाऊंगा, बट not just yet, लेकिन अभी नहीं। So students, at last the poet overcomes his fear by saying that he will enter the shed one day soon. This is your poem, The Shed. Thank you. Have a nice day.